अगर आप चाहते हैं सबसे बजट स्मार्टफोन, सबसे सस्ता स्मार्टफोन, सो अब आ चुका है Infinix लेकर के Infinix 8 HD। और ये जो स्मार्टफोन है जिस प्राइस रेंज में आता है वो पूरे तरीके से यहाँ पर सारे फोन को बीट कर चुका है। सो ये जो स्मार्टफोन है इसके अंदर आपको डिजाइन जो है कुछ मिलता जुलता आईफोन की तरफ से है। तो यहाँ पर इंस्पायरिंग डिजाइन आपको देखने को मिलेगा आईफोन की तरफ, आईफोन 11, आईफोन 12 प्रो मैक्स जो सीरीज है उसके तरफ से यहाँ पर तीन मॉड्यूल में कैमरा देखने को मिलता है। तो डिजाइन हुए में हम देखें तो यहाँ पर आपको डिजाइन में बहुत ही अच्छा मिलता है। और साथ में कैमरे के यहाँ पर किनारे किनारे राउंडेड टाइप पर एक आपको यहाँ पर मिलता है लाइनिंग, जो कि और ज्यादा खूबसूरती बढ़ाता है। और साथ में अगर बैक पैनल में बात करें तो यहाँ पर आप रिंग टाइप पर लाइटिंग देख सकते हैं, ये भी एक अच्छा लुक बनाता है। सो यहाँ पर अगर हम डिजाइन की बात करें बॉक्सेड टाइप का डिजाइन देखने को मिलेगा। और साथ में बैक पैनल की बात करें तो ये प्लास्टिक है लेकिन मैट फिनिश है, और मैट फिनिश के होने की वजह से आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट के निशान आपको देखने को नहीं मिलेगा। और साथ में आगे की बात करें तो पंच होल कैमरा देखने को मिलेगा, अभी कैमरा पर आएंगे। सो अगर हम डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर आपको 6.6 इंच का HD plus IPS LCD display देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो डिस्प्ले भी यूज किया गया है इसमें भी कोई कॉस्ट कटिंग वैसा नहीं किया गया है, जो कि यहाँ पर बचाया गया है पैसा। सो अगर हम देखें तो डिस्प्ले भी इसका ठीक है और पंच होल के साथ और भी खूबसूरती बढ़ जाती है। और अगर बेजल की बात करें तो ज्यादा बेजल इसके अंदर देखने को नहीं मिलता, नॉर्मल जो फोनों में आता है उसके हिसाब से तो बेटर देखने को मिलता है। लुक एंड वाइज यहाँ पर आपको स्मार्टफोन जो है वो बहुत ही अच्छा दिखने वाला है। सो अगर इसकी प्रोसेसर की बात करें तो यूनिसोन की तरफ से प्रोसेसर आता है टी सिक्स जीरो सिक्स। तो ये प्रोसेसर इस प्राइस रेंज में आपको आराम से यहाँ पर निकाल जाएगा। लेकिन अगर इसकी स्टोरेज और यहाँ पर अगर हम रैम की बात करें तीन जीबी रैम और चौसठ जीबी का यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलता है। तो यहाँ पर वर्चुअल रैम भी मिलता है तीन जीबी, तो इसको एक्सपेंड करके आप सिक्स जीबी रैम तक ले जा सकते हैं। तो वैसे आपको एक्सपेंड करने की जरूरत नहीं है, वो ज्यादा काम नहीं आता है। तो यहाँ पर तीन जीबी रैम और चौसठ जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलता है। और साथ में अगर हम देखें तो यहाँ पर दो सिम लगा सकते हैं, नैनो सिम, और साथ में एक एसडी कार्ड भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन दिया है कि अगर आपको स्टोरेज का दिक्कत हो तो आप एसडी कार्ड को यूज कर सकते हैं। नहीं, इसके स्टैंडर्ड चीज की तरफ से जो कि है कैमरा। अब अगर हम कैमरे की बात करें तो, तो मेन कैमरा यहाँ देखने को मिलता है तेरह मेगापिक्सल का, और तेरह मेगापिक्सल के हिसाब से अगर हम फोटोज की बात करें और साथ में एक और लेंस है, आपको ए आई लेंस देखने को मिलता है, तो ज्यादा वैसा वर्क नहीं करता है, लेकिन हाँ यहाँ पर कोई फेक फ्रॉड नहीं किया गया है। तो अगर फ्रंट कैमरे की बात करो तो 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, तो बैक कैमरे से भी आप ten eighty P thirty F के साथ वीडियो शूट कर सकते हैं और फ्रंट कैमरे से भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ये शॉकिंग चीज है कि आपको उतना ज्यादा फ्रंट में डिटेल देखने को नहीं मिलता है। आप इस तरीके से आपको यहाँ पर सॉफ्टनेस फोटो देखने को मिलता है। तो अगर आपको नॉर्मल फोटो है, ज्यादा आप फोटोग्राफी नहीं करते हैं, तो ये पेरेंट्स वेरेंट्स जैसे कि फोटोग्राफी नहीं करना चाहते हैं, तो इस हिसाब से आपको यहाँ पर कैमरा डिसेंट मिलता है। कभी आप सेल्फी भी लेना चाहते हैं, फोटोज लेना चाहते हैं, तो इसमें कैप्चर अच्छे तरीके से हो जाता है। तो अगर बैटरी की बात करूँ तो यहाँ पर 5000 mAh की बैटरी देखने को मिलता है और 10 वाट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट मिलता है। तो जनरली इस प्राइस रेंज में आपको इसी सेगमेंट का बैटरी मिलती है और इसी सेगमेंट का चार्जर भी देखने को मिलता है। लेकिन इसके अंदर यह है कि इस प्राइस रेंज में कोई फिंगरप्रिंट देता ही नहीं है, लेकिन यहाँ पर साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है जो कि बहुत ही अच्छा Infinix किया है, क्योंकि इस प्राइस रेंज में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट कोई भी ऐसा नहीं देता है। जो भी आपको जनरली जो फोन में देखने को मिलता है साइड फिंगरप्रिंट वो दस हजार के ऊपर देखने को मिलता है। सो, अगर हम अभी प्राइस की बात करें तो ये आपको लॉन्च हुआ है अभी फ्लिपकार्ट पर, अगर आप सर्च करते हैं तो six thousand two triple nine के साथ दिखेगा, यानी बासठ तिरसठ सौ का। लेकिन अगर आप ऑफर लगाएंगे तो सिक्स थाउजेंड से अंदर भी आप खरीद सकते हैं, साढ़े पांच हजार, पांच हजार सात सौ, इस तरीके से आप खरीद सकते हैं। इस प्राइस रेंज में अगर इस फोन को देखें तो ये एक अलग ही कोशिश किया है Infinix ने और बहुत ही सस्ता और बजट में फोन निकाला है, जो कि इतना भी ज्यादा लुक वाइज आपको कोई भी नहीं कहेगा कि आपको पांच हजार छह हजार का फोन है, कोई भी दस हजार के ऊपर ही बताएगा। तो अगर आपको नॉर्मल टास्क करना है, व्हाट्सएप चलाना है, कॉल कर लेना है, थोड़ा सा भी यूट्यूब चलाना है, इस तरीके का यूजेस के लिए बहुत ही अच्छा है। लेकिन हाँ, एक चीज आप ध्यान में रखें कि ये जो फोन है वो फाइव जी फोन नहीं है, फोर जी फोन है, तो इस पर आप कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, क्योंकि इस प्राइस रेंज में आपको जनरली फाइव जी मिलता भी नहीं है, आपको दस हजार से ऊपर ही मिलता है। सो ये फोन आपको कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आएगा तो जरूर से कर दीजिएगा लाइक, एंड चैनल पर नए होंगे तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।